दोस्तों, मैं दुर्गेश जायसवाल, मेरे YouTube channel E-Learning With Durgesh में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस 30 जनवरी से आपको उत्तर प्रदेश लोअर पीसीएस की परीक्षा का फॉर्म भरने के लिए पोर्टल पूरी तरह से खुल चुका है और सभी अभ्यर्थी फॉर्म भर रहे होंगे। लेकिन अभी पढ़ने की बात की जाए तो अभी पढ़ने के लिए हमारे आपके रुझान बहुत कम हो जा रहे हैं। तो क्या हम सभी को पूरे दिलो दिमाग के साथ, क्या पूरी ईमानदारी के साथ इस परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए, क्यों नहीं करनी चाहिए? इस सभी का जवाब आपके पास हो या ना हो, लेकिन इसका जवाब या इसका सुझाव लेकर मैं आपके सामने आज आया हूं। देखिए, इस समय जो ये परीक्षा के फॉर्म भरे जा रहे हैं इसमें छह सौ बहत्तर पद है। शायद आपने भी नोटिफिकेशन पढ़ा होगा, कुल छह सौ बहत्तर पद है और इसकी परीक्षा की तिथि अभी निर्धारित नहीं है। इसके बाद लोकसभा का चुनाव है, चुनाव के बाद पुनः इसकी तिथि आ जाएगी। जब पुनः इसकी तिथि आ जाएगी तो यह परीक्षा जो होगी संभवतः चुनाव के बाद ही हो पाएगी। अगर तब होगी तो लगभग यह परीक्षा मई या जून में आयोजित की जा सकती है। और मई और जून में जब यह परीक्षा आयोजित की जाएंगी, ध्यान दीजिएगा बात को, मई जून में जब यह परीक्षा आयोजित की जाएंगी, मतलब अभी से आपको चार से पांच महीने का समय मिल चुका है जिसमें आप अपने आप को प्रिपेयर या तैयार कर ले। अब क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, क्यों पढ़ना है। देखिए, बहुत सारे साथी ऐसे होंगे जिनकी तैयारी प्रॉपर रूप से नहीं होगी और नहीं हो भी पाएगी। तो हम आप इस बात को लेकर हाथ पे हाथ रखकर ना बैठे, हम सभी को अपनी तैयारी को पुनः स्टार्ट कर देना चाहिए या अपनी तैयारी को प्रारंभ कर देना चाहिए। क्योंकि आप अगर इस परीक्षा के लिए, अगर आप लोअर के लिए, मान लीजिए आप अगर लोअर पीसीएस के लिए पढ़ रहे हैं, खुदा न खास्ता अभी आपकी तैयारी माना कि जीरो थी, आपने पढ़ना शुरू किया और लोअर परीक्षा में हो सकता है आपको सफलता न प्राप्त हो या आप अंतिम रूप से न चयनित हो पाए, तो फिर आप पूरी तरह से हार कर बैठ जाएंगे। नहीं, आपके लिए सबसे सुनहरा मौका है कि जब लोअर परीक्षा का जब आप फॉर्म सबमिट कर लेंगे तो आप अपनी पढ़ाई की जो रेस है उससे आप दोगुनी कर देंगे, मतलब आप दोगुनी मेहनत के साथ पढ़ते जाएंगे। जब यह परीक्षा संपन्न हो जाएगी तो आपकी जो पढ़ाई का जो तैयारी है वो काफी उम्दा और स्पष्ट हो जाएगी। बेशक आप अंतिम रूप से चयनित हो अथवा नहीं हो, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, इसी के बाद इस वर्ष में तीन बड़ी परीक्षाएं आयोजित होनी है। एक लोअर पीसीएस, फिर एक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो पीसीएस की परीक्षा कराती है, यूपीपीएससी, फिर यूपीपीसीएस की परीक्षा होंगी। फिर इसके साथ साथ पहले देखिए लोअर पीसीएस, फिर अपर पीसीएस, फिर उसके बाद आपकी समीक्षा अधिकारी आरओ और एआरओ के बड़े पेपर होने हैं। मतलब इस वर्ष में तीन बड़ी परीक्षाएं होनी है। आप लोअर पीसीएस के लिए मान लीजिए पूरी तैयारी कर लिए, आपका चयन हो गया तो दी बेस्ट। अगर किन्हीं कारणों आपका नहीं हो पाया तो आपको अगली तैयारी करने के लिए थोड़ा सा समय और मिल गया। आप तुरंत अगले महीने में, हो सकता है ये भी अगस्त महीने तक ये भी आयोजित हो जाए परीक्षा, तो अगस्त या जुलाई अगस्त में आप पीसीएस दे लिए, फिर उसी के एक महीने के बाद आपका समीक्षा अधिकारी हो गया। तो इससे क्या होगा कि जो जो चीजें कमियां थी आप उसे सुधार कर आगामी परीक्षा में अपना प्रतिभागी या अपना दावा दावा पेश करके आप अंतोगत्वा आप अपने पद या लास्ट में पूरी तरह से सफल रूप से चयनित हो सकते हैं। कहने का मेरा तात्पर्य है कि यदि आप दौड़ना शुरू करते हैं या रेस आप शुरू करते हैं, अगर रेस में दौड़ते समय अगर कुछ कमियां रह जाती हैं तो फिर अगली बार आपको जब दौड़ना होगा तो आप जैसे अगर आप मेरे साथ जुड़कर पढ़ रहे हैं, जैसे कि कल्पना करिए आप मेरे साथ जुड़कर पढ़ रहे हैं, अगर मेरे साथ आप क्लास ज्वाइन होकर पढ़ रहे हैं तो मुझे ये बातें पता हो जाएंगी मैंने आपको लोअर पीसीएस में क्या-क्या चीजें पढ़ाई थी। अब फिर जब पीसीएस पढ़ाने की बात आएगी तो उस समय एक चीज की दिक्कत ये नहीं होगी आपको क्या-क्या मैंने पढ़ाया है, क्या-क्या नहीं पढ़ाया है, और फिर मैं जो चीजें पढ़ा चुका हूं उसके बाद या उससे अगली चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो करना क्या है, और अगर जो व्यक्ति मुझसे नहीं जुड़ा है कहीं और से जाएगा फिर वो जीरो शुरू करेगा। बात को ध्यान समझिएगा, अगर आप मेरे साथ जुड़े हैं तो मुझे पता है मैंने आपकी इतनी तैयारी करवा दी है, इतनी तैयारी कर, अब अगर अपर के लिए करना हो तो इसके अलावा मैं तैयारी कराऊंगा। मतलब अगर आपने पहले से 60% तैयार कर लिया, अब आपको केवल 40% पढ़ने हैं, और लेकिन अगर कहीं और से आप जाएंगे तो फिर से आपको जीरो से चलना होगा, कितना, 100 तक, तब तक परीक्षा हो संपन्न हो जाएगी। और खुदा न खास्ता आपका अपर पीसीएस चयन नहीं हुआ, तब तक आपकी तैयारी कितनी हो गई, 80% तक हो चुकी है। और अगली बार पुनः एक महीने के बाद समीक्षा अधिकारी या आरओ एआरओ की परीक्षा होनी है, तो फिर जो आपकी तैयारी होनी है वो आप कितनी करनी है, 20% करनी है। जबकि अगर आप कहीं और जाएंगे या कहीं शुरू करेंगे फिर वहां आप पुनः जीरो से प्रारंभ करेंगे। इसका मतलब अगर आप बार बार जीरो से प्रारंभ करेंगे तो कहीं ना कहीं हम आप टूट जाते हैं, हमारा मनोबल गिर जाता है, यार इतना पढ़ते हैं हमारा अंतिम रूप से चयन नहीं हो पाता। इसका सबसे जो बड़ा कारण है वह है कि हर बार हम नई पारी का शुरुआत करते हैं, हम ये भूल जाते हैं कि क्या-क्या चीजें हमारी तैयार है और क्या-क्या चीजें तैयार करनी है। रही बात, कोई व्यक्ति कभी पूर्ण नहीं हो सकता, कोई व्यक्ति अपने आप में न पूर्ण हो सकता, न किसी की तैयारी कभी पूरी हो सकती है। किंतु किंतु अगर सिलेबस की बात करें तो एक ही सिलेबस को, जैसे आपने अपर लोअर पीसीएस की मेरे यहाँ कोचिंग की या मेरे साथ जुड़ के आपने पढ़ा, या जो हमारी जो जिस संस्था में हम हैं उस संस्था में अगर आपने प्रवेश ले लिया तो फिर अगली बार आएंगे तो फिर नए सिरे से, फिर अगली बार फिर न, क्योंकि जब आएंगे इतिहास शुरू से पढ़ाया जाएगा, भूगोल शुरू से पढ़ाया जाएगा, संविधान शुरू से पढ़ाया जाएगा, हर बार आप शुरू से पढ़ते हैं और परीक्षा आते आते किसी तरह खींच के खत्म की जाती है और पता चला परीक्षा में आपका प्रदर्शन या मेरा प्रदर्शन बेहतर नहीं रहा, क्योंकि हम हर बार शुरू से तैयारी करना चाहते हैं, जीरो से तैयारी करना शुरू करते हैं और जो जीरो से तैयारी करने की वजह से ही बार बार हमें समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस बार जो हमारी तैयारी होगी वह जीरो के बाद जो जो स्टेज आएगा हम उसके आगे बढ़ते जाएंगे, न कि पीछे आएंगे। मतलब हम सदैव पॉजिटिव सोचेंगे, हम सदैव आगे बढ़ेंगे, न कि हम पीछे बढ़ेंगे। अगर यह रणनीति बनाकर आप पढ़ना शुरू करेंगे तो शायद आप सफल हो जाएंगे। अब इसके साथ साथ इसी वर्ष में लेखपाल की भी परीक्षा आनी है। अब कहेंगे सर आप तो पीसीएस पढ़ाते पढ़ाते ये लेखपाल की बात कहां से करने लगे। सही बात है, यह प्रश्न आपके दिमाग में आना लाजमी है, आना भी चाहिए। तो अब मैं आपको उसका जवाब दे दूं। जब कभी-कभी आप पुलिस का पेपर देखते हैं या जब कभी आप हाई कोर्ट ग्रुप डी का पेपर देखते हैं, कहते हैं पेपर बड़ा सरल है या कोई कहता पेपर बहुत कठिन है, तो मैं आपको बता दूं इस दोनों शब्द में एक छोटा सा अंतर है। अगर आप कहते हैं पेपर सरल है, इसका मतलब आपको आ रहा है। जब हमको आता है तो हम कहते हैं पेपर सरल है, जब हमको क्वेश्चन नहीं आता हम कहते हैं पेपर कठिन है। ये वास्तविकता है, इसे हमको और आपको भी स्वीकार करना होगा। माने जब आप लोअर पीसीएस, अपर पीसीएस, समीक्षा अधिकारी के लिए जीएस पढ़ लेंगे या अन्य सब्जेक्ट को तैयार कर लेंगे, जब लेखपाल की परीक्षाओं के लिए पढ़ना होगा या लेखपाल में जब प्रश्न आएंगे तो वो छोटे दर्जे के प्रश्न होंगे, नीचे के होंगे, तो आपको लगते हैं कि यह प्रश्न सरल है क्योंकि आपने उसे कई बार पढ़ लिया है, वो आपकी आंखों के सामने से वह प्रश्न कई बार गुजरा है, इसलिए हम आप कहते हैं यार पेपर तो ईजी था। तो पेपर ईजी नहीं था, वास्तव में आपको आ रहा था, इसलिए आपने कहा पेपर ईजी है। उनसे पूछिए जिनको नहीं आता, वो कहते हैं पेपर तो बहुत कठिन था, पेपर तो बहुत टफ था इस साल का। वास्तव में टफ नहीं था, वह क्वेश्चन हमारी आंख के सामने से नहीं गुजरा था, इसलिए हम कहते हैं वो टफ था। इसलिए आप सभी साथी को मैं बताऊंगा, जैसे आप 10 किलो या 5 किलोमीटर प्रतिदिन दौड़ने का, आप रेस करने का, रेस करते हैं और प्रतिदिन आपकी स्टेमिना है, तो जब 5 किलोमीटर दौड़ लेते हैं आप आराम से थक जाते हैं। अगर आपको बिना प्रैक्टिस के कहा जाए आइए 20 किलोमीटर का दौड़ दौड़िए, तो क्या होता है, हम नहीं दौड़ पाएंगे या थक जाएंगे। लेकिन जो 5 किलोमीटर दौड़ने का प्रैक्टिस किया है जो व्यक्ति, उसे हम 3 किलोमीटर की रेस कराएं तो बिना तैयारी की क्या करेगा, रेस को अच्छी समय में या कम समय में पूरी कर लेगा। क्यों? क्योंकि ये 5 किलोमीटर दौड़ने का प्रैक्टिस था और 3 किलोमीटर दौड़ाया, आसानी दौड़ लिया, लेकिन 20 किलोमीटर नहीं दौड़ पाएगा। उसी हम बड़े स्तर की तैयारी करके छोटे स्तर को परीक्षाएं आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं, लेकिन छोटे स्तर की तैयारी करके बड़े स्तर की परीक्षाओं को हम नहीं बीट कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि बड़े स्तर की जो प्रश्न होते हैं हमारे आंख के सामने से नहीं गुजर पाते। जबकि जब बड़े स्तर की तैयारी करते हैं, जब हर चीजें पढ़ते चलते हैं सभी सब्जेक्ट से, तो जो प्रश्न बनाए जाते हैं वो लगते हैं अरे यार तो प्रश्न ईजी है, लेकिन ईजी नहीं होता। मैंने वही बताया कि वास्तव में वे प्रश्न आपको आते रहते हैं, आपने उसे पढ़ा है, कहीं ना कहीं कभी ना कभी वो आपके सामने से गुजरे, इसलिए आप कहते हैं यार इस बार का पेपर तो बड़ा सरल था या ये प्रश्न सरल था। वास्तव में वह क्षेत्र जैसे भूगोल का हुआ, इकोनॉमिक्स का हुआ, हिस्ट्री का हुआ, चाहे आपका करंट का हुआ, अगर आपके सामने से गुजरा है तो पेपर सरल है, अन्यथा पेपर क्या है, कठिन है। तो सरल और कठिन पेपर नहीं होता, वास्तव में वो हमारे आपके पढ़ने और उसका जो नजरिया होता है वो डिफाइन करता है, वो निश्चय करता है पेपर कैसा था। अब मैं आपको बता दूं, अब आप सफल असफलता छोड़ के अब आप तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आपके पास चार बड़े मौके हैं और चार बड़े मौके में एक बार चुके, दो बार चुके, तीन बार, लेकिन अंत में आप नहीं चुकेंगे। इस वर्ष में आप जो नियुक्ति है वास्तव में आप पा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी होगी। मेहनत क्या करनी होगी, सबसे पहले अभी जो सामने है उस परीक्षा पे पूरा फोकस करें, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जो सभी परीक्षाओं में कॉमन होंगी। जैसे लोग कहते हैं हमें एक ही अपनी जिंदगी का एक ही लक्ष्य होना चाहिए। जी हाँ, एक ही लक्ष्य होना चाहिए। आपको जो जीएस पढ़ना है, जनरल स्टडी पढ़ना है, आप जानते हैं चाहे कोई परीक्षा हो भारत की, इस समय जनरल स्टडी लगभग परीक्षाओं में महत्वपूर्ण हो गया है। माने जीएस कंपलसरी है, मैथ कंपलसरी है, रीजनिंग कंपलसरी। तो जो चीजें सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं आप उसका क्रमबद्ध और सुनियोजित ढंग से उसका अध्ययन करें, रणनीति के साथ अध्ययन करें, ताकि कोई परीक्षा आपके सामने आए उसमें जीएस, गणित, करंट अफेयर और हिंदी, ये चार ऐसे टर्म हैं जहां से आपके प्रश्न गलत होने की संभावनाएं कम हो जाएं। तो माने इन चार चीजों को आपको पढ़ना ही पढ़ना है, चाहे अपर पीसीएस के लिए पढ़िए, लोअर पीसीएस के लिए पढ़िए, समीक्षा अधिकारी के लिए पढ़िए, लेखपाल के लिए पढ़िए, क्योंकि ये चार ऐसे टर्म है, या राज्य की कोई परीक्षाएं हुई उसमें ये चार टर्म, या पुलिस की हुई, माने हर परीक्षा की जो रीढ़ की हड्डी है वो चार अहम है। एक हो गया आपका सामान्य अध्ययन जिसे आप जीएस कहते हैं, दूसरा हिंदी या अंग्रेजी, तो ज्यादातर परीक्षाओं में हिंदी भाषी क्षेत्र में हिंदी का चयन करते हैं, फिर गणित और रीजनिंग, चार ऐसे टर्म हैं जो लगभग लगभग परीक्षाओं में सभी को सम्मिलित किया जाता है। इसलिए यह चारों पे आप अपनी जो स्टडी है, जो अध्ययन अध्यापन काम है, वह पूरी तरह से उम्दा बना ले और आप इस पे पूरा फोकस कर दें। लोअर पीसीएस, फिर अपर पीसीएस, समीक्षा अधिकारी, फिर लेखपाल, इस क्रम में जब आप परीक्षाएं देंगे तो हर बार कुछ गलती करके कुछ नया सीखेंगे और मुझे लगता है अंतोगत्वा आप सीख जाएंगे और मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको यह समस्या या यह दिक्कत नहीं होगी या मुझे कि आपको मुझे हर बार मैं आपको शुरू से पढ़ाऊंगा, हर बार संविधान शुरू नहीं करूंगा। मुझे यह पता है कि इस बार मैंने छोटी छोटी चीजें बता दी, इस बार मुझे क्या करना है, इससे बची हुई जो चीजें हैं, जो जुड़ी चीजें उसको बताना है, क्योंकि हर बार परीक्षा में प्रश्न जो पूछने का तरीका बदलते जा रहे हैं। और फिर प्रश्न उठता है सर कैसे पढ़ा जाए या कैसे आप पढ़ाएंगे, इस प्रश्न का भी जवाब हम देंगे। और कहां पे हमें अध्ययन करना चाहिए, किस कोचिंग संस्थान में जाना चाहिए। देखिए आ, किस कोचिंग में पढ़ना है यह मुझसे ज्यादा आप जज कर सकते हैं, क्योंकि आप 18 साल की एज क्रॉस कर चुके हैं, माने आप वयस्क हैं और मताधिकार माने मत देने का भी अधिकार मिल गया है, माने आपको स्व विवेक से सोचने का अधिकार है, आप पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। तो जिस संस्था में जाइए आप वहां पे इस बात को देखिए, क्या इस संस्था में वह चीजें पढ़ाई जा रही हैं जो परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो। ऐसा तो नहीं है कि मैं कुछ पैसों के नाते, देखिए मैं भी एक अभ्यर्थी हूं, जब तक मैं अंतिम रूप से चयनित नहीं हो पाया हूं मैं भी एक अभ्यर्थी हूं। हम लोग क्या करते हैं कि हम इसे एक बाजार बना लेते हैं, जाते हैं भैया आपके यहाँ फीस कितनी है, भैया 2000, आपके यहाँ कितनी है 3000, आपके यहाँ कितनी है 6000, भैया 2000 वाले में एडमिशन ले लो। हम लोग यह चाहते हैं घर पे दिखाए कि हम पढ़ने गए हैं, हम क्वालिटी और क्वांटिटी से समझौता नहीं कर पाते, हम ये नहीं समझ पाते कि क्या 2000 वाले, 3000 वाले, 6000 और 10000 वाले में क्या कोई अंतर होता है। अरे भैया जो 2000 रुपया ले रहा है फीस वो भी तो पढ़ाता है पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, 3000 रुपया जो फीस लेगा वो भी पढ़ाएगा पानीपत का प्रथम युद्ध 1526। क्या जो 6000 या 10000 रुपए लेकर पढ़ाता है क्या वो पानीपत का युद्ध 25 में 27 में करा देगा? नहीं कराएगा, सब 1526 में ही पढ़ाते हैं। फिर क्या ऐसा रीजन होता है कि इनके फीस में अंतर होता है? जैसे यही कपड़ा 100 रुपया मीटर भी आता, यही कपड़ा 1500 रुपया मीटर भी आता है, तो कपड़ा ही क्या अंतर है? तो इसी तरह टीचिंग और टीचिंग स्किल में भी अंतर होता है। ऐसा नहीं है हम आप जज करना नहीं जानते, हम आपको जज करना होगा, ये जानना होगा इसमें भी क्या अंतर होता है। क्यों जब एक ही चीज पढ़ाना है कि पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 हुआ है तो अलग-अलग फीस क्यों? क्यों? क्योंकि हम सब कभी गलत संस्था में प्रवेश ले लेते हैं, वहां पे पैसा और समय दोनों जाता है, पैसा भी जाता है और समय भी जाता है। हम आप ये जज नहीं कर पाते, हमें अब क्या करना चाहिए? हमको लगता है हमने पढ़ा मेरा हुआ नहीं, माँ बाप का पैसा गया, आपका समय गया। पैसे से ज्यादा जो महत्वपूर्ण है इस समय टाइम है, तो समय जाने के बाद समय वापस नहीं आएगा। आज के बाद एक दिन आपका इस सत्र का कम हो गया, प्रतिदिन हर दिन हर मिनट हर सेकंड आपकी जिंदगी कम होता जा रहा है और लगातार कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं, लोग पढ़ रहे हैं। अगर हम आप ये सोच के बैठे हैं अरे नहीं पढ़ रहा हूं, पूरा प्रदेश पढ़ रहा है, पूरा देश पढ़ रहा है। और जब भी फॉर्म पढ़ते हैं, अब यही है 672 पद है, 10 लाख फॉर्म पढ़ेंगे तो 10 लाख में से 5 लाख अभ्यर्थी जो सीरियस होकर पढ़ेंगे, उसमें से 1 लाख ऐसे होंगे जो पूरी मेहनत से पढ़ेंगे। अरे यार अगर 50,000 उसके मेरी और आपकी तरफ पढ़ेंगे तो भी फाइट अभी 50,000 से है। इसलिए यह एकदम नहीं आंकना है कि क्या करना है, पढ़ाई कैसे करनी है। अब आपको यह सोचना है हमें किस संस्था में एडमिशन लेना है, और यह बात कुछ दिन के लिए छोड़ दीजिए पैसे कहां कितने लग रहे हैं, क्योंकि पैसे से ज्यादा महत्वपूर्ण आपका समय, आपका कैरियर है। यह आपको सबसे ज्यादा समझना है कि प्रश्न कहां से आते हैं, प्रश्न कैसे बनाए जाते हैं, क्या पूछा जाता है। यह माने नहीं तो पढ़ाया क्या जाता है, माने यह लगता है क्या आपको पढ़ना है।
पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, पूरा सिलेबस ही है, लेकिन उससे ज्यादा ये गेस करना है क्या क्या नहीं पढ़ना है। सिलेबस उठा के देखते हैं, अरे यार ये पढ़ना है, ये पढ़ना है, सब पढ़ना है, लेकिन वह सफलता का मानक पढ़ना नहीं होता। मतलब ये होता है क्या नहीं पढ़ना है। जिस दिन आपने यह अपने आप में ले लिया कि हमें क्या नहीं पढ़ना है, तो क्या होगी, चीजें छोटी होंगी और छोटी चीजें, कम चीजें पढ़ना आपके लिए आसान हो जाएगा। आपको यह भी जज करना होगा, यह भी जानना होगा कि कौन कौन सी आप इस परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, कौन कौन सी महत्वपूर्ण नहीं है। इस बात को भी आपको समझना होगा। हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक हेड और एक टेल, लेकिन हमें वही दिखता है जो पहलू मेरे सामने होता है। एक पहलू सदैव छिपा रहता है या एक पहलू सदैव पीछे रहता है। दूसरी बात, यह इस सत्र की जो भी जितनी बड़ी बड़ी भर्तियां हैं आपके लिए, जो CTET UPTET तैयारी करते हैं वो एक बार तैयारी करने में रुक जाते हैं। अगर आपका एक दो नंबर से रुका है, आपका लिखित नहीं, अगली बार फिर तैयारी कर दीजिए। हम अब करते क्या है, जब परीक्षा का फॉर्म भर लेते हैं, एडमिट कार्ड आता है, तब पढ़ना शुरू करते हैं। ऐसा करने वाले वास्तव में कभी कभी सफल हो जाते हैं, लेकिन हमेशा सफल नहीं होते। पढ़ाई निरंतर करना होता है, क्योंकि हमारी लड़ाई, आपकी लड़ाई हमसे आपसे नहीं है, उनसे है जो लगातार पढ़ रहे हैं। अगर पूरे प्रदेश से छह सौ बहत्तर लड़के ऐसे हैं जो सबसे ज्यादा मेहनत से पढ़ते हैं, तो उनका इस पद में उनका सिलेक्शन होगा कि मेरा होगा। इसलिए अगर आपको सेलेक्ट होना है तो छह सौ बहत्तर सीट में सबसे बेहतर, सबसे उम्दा, सबसे सही रणनीति के साथ अगर पढ़ेंगे तो भी आप अंतिम रूप से चयनित होंगे या अंतिम रूप से आपका चयन हो पाएगा। अन्यथा ऐसी वैकेंसी आती रहेंगी और जाती रहेंगी, हम कहते रहेंगे बेरोजगारी बढ़ती जा रही। बेरोजगारी बढ़ेगी नहीं, रोजगार आ रहा है, उसमें से भी आपको अपने दिमाग, अपने स्वविवेक आदि का प्रयोग करके ये हर एक वैकेंसी में आपको अपने पद को बनाना है या अपना पद आपको क्या करना है, पूरी तरह से सुनिश्चित करना है, या अपना पद क्या है उसे इसी सत्र में, इसी सत्र में क्या करना, बरकरार रखना है या बना लेना है। फिर यह प्रश्न उठता है कि मैं किस संस्था में प्रवेश लूं, तो प्रवेश लेने से पहले इस बात को आपको जान लेना होगा या परख लेना होगा, क्या वहां पे उस गुणवत्ता की चीजें मिल पा रही हैं आपको, जिस गुणवत्ता की चीजें आपको चाहिए। अब गुणवत्ता की बात कहां से आ गई? गुणवत्ता की बात आपको एक रणनीति चाहिए। आपको ये आपका आ गया लोअर पीसीएस, उसके बाद अपर पीसीएस, समीक्षा अधिकारी, लेखपाल, पुलिस, इसी क्रम में भर्तियां आती जाती रहेंगी। लेकिन सबके लिए जो महत्वपूर्ण चीजें हैं वो है जनरल स्टडी। जनरल स्टडी सभी सब्जेक्टों की रीढ़ की हड्डी होती है, जो सभी परीक्षाओं के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे कोई परीक्षा हो। और हिंदी, गणित, रीजनिंग, ये चार टर्म ऐसे हैं जिसके लिए आप कभी हथियार रखिए मत, सदैव पढ़ते रहिए। और बताऊंगा डेली करंट अफेयर तैयार करना आपको कैसे आप तैयार करेंगे, डेली का डेली करंट अफेयर आप भी आपको साथ में तैयार करते रहना होगा। एक अच्छी रणनीति और एक कुशल रणनीति के तहत अगर बढ़ेंगे तो सफलता से आपको कोई रोक नहीं सकता। और आप, मुझे पता है आपके अंदर जुनून जज्बा है, क्योंकि जब भी इतिहास युवा दोहराते हैं वो आपके अंदर स्टेमिना है, वो आप दोहरा सकते हैं। दोहराना है आप अपने परिवार के लिए, अपने माँ बाप के लिए। आप कभी सोचिए, आप, हम आप जब भी अपने माँ बाप से पैसे मांगते हैं, वो कभी ये नहीं कहते कहाँ से देना है। अभी किसी अन्य काम के लिए पैसा दो, कहते हैं पैसा नहीं है, घर में झगड़े हो जाते हैं। लेकिन जिस दिन आप कहते हैं पापा कोचिंग के लिए पैसे चाहिए, पापा ट्यूशन के लिए पैसे चाहिए, पापा किताब के लिए पैसे, पापा ये नहीं पूछते बेटा क्या करोगे, कर्ज लेकर आते हैं, हम आपको देते हैं। क्यों? क्योंकि वो भी ये चाहते हैं कि मेरा बेटा पढ़े और सफल हो। तो ये इसका दायित्व तो आपके ऊपर भी है। आपको इस बात को समझना होगा कि मुझे किस तरह से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे हम सफल होंगे। क्योंकि पता है हम भी मेहनत करते हैं, आप भी मेहनत करते हैं, मेहनत सभी करते हैं, सफल कुछ ही कम लोग होते हैं। क्योंकि मेहनत से ज्यादा महत्वपूर्ण मेहनत करने की दिशा सही होनी चाहिए। कभी देखिए लोग कहते हैं कि जितना मेहनत करोगे भगवान आपको उतना देगा, संतोषम परम सुखम। मेहनत करने वाला कभी, आप बताइए जो किसान होता है, किसान थोड़ी मजदूर बेचारे, वो पूरे दिन मेहनत करते हैं, सुबह की दिहाड़ी दो सौ रुपये मिलती है। एक इंजीनियर व्यक्ति सुबह उठा, कार में बैठा, ऑफिस पहुंचा और उसकी सैलरी एक दिन की दो हजार रुपए। आखिर दोनों में क्या डिफरेंस है? क्यों एक का दो हजार एक दो सौ? क्यों? क्योंकि मेहनत दोनों करते हैं। मुझे लगता है किसान जो देश की रीढ़ की हड्डी है और मजदूर जिनकी वजह से एक पूरी इकोनॉमी चलती है, वे दोनों इतनी मेहनत करते हैं, उस धूप में पसीना बहाते, जिस धूप में हम खड़े नहीं होते, फिर भी उनकी दिहाड़ी दो सौ रुपये, उनकी छह हजार, दो हजार क्यों? क्योंकि मेहनत करने की जो दिशा होती है वो भी मायने रखती है। हम मेहनत किस दिशा में कर रहे हैं? ऐसा तो नहीं सुबह से लेकर शाम तक खोदने काम में खोदते रहे, खोदते रहे, पढ़ना है बस पढ़ेंगे पढ़ेंगे पढ़ेंगे, नहीं। पढ़ने के साथ साथ मेहनत करने की दिशा सी होनी चाहिए, पढ़ने की दिशा से होनी चाहिए। किस दिशा में हमें पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या जो हम पढ़ रहे हैं वो सही है अथवा नहीं। अगर नहीं सही है तो छोड़ दीजिए, अपना ट्रैक चेंज करिए। ट्रैक का मतलब पढ़ने का तरीका चेंज करिए। क्या पढ़ा जाए, कैसे पढ़ा जाए, कितना पढ़ा जाए, कब पढ़ा जाए, क्यों पढ़ा जाए। जब तक यह हम आपके अंदर नहीं आएगा, हम आप सफल नहीं हो पाएंगे। केवल पढ़ने से मेहनत करने से नहीं होगी, एक अच्छी रणनीति चाहिए। बिना अच्छी रणनीति के आप अध्ययन अध्यापन काम कितना भी बेहतर तरीके से क्यों ना करें, हम अंतिम रूप से चयनित होने में कुछ न कुछ चीजें रह जाएंगी। क्योंकि मेरे साथ पूरा प्रदेश, पूरा देश पढ़ रहा है। अगर हम आप ये भूल करें कि हम पढ़ रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, तो ये हमारी आपकी सबसे बड़ी भूल है। क्योंकि पूरा देश, पूरा प्रदेश पढ़ रहा है, हम आप भी पढ़ रहे हैं, तो सिलेक्शन उसका वही होगा जो छह सौ बहत्तर जो सबसे बेस्ट होंगे। जितनी पद आती है उतने जितने बेस्ट होंगे उन्हीं का होगा, बाकी लोग फिर से जाओ तैयारी करो। इस तरह भर्तियां आती रहेंगी, जाती रहेंगी। हम कब तक कोचिंग के लिए बोझ ढोते रहेंगे, कब तक हम चयनित नहीं होंगे? इसलिए जब तक हमें अंतिम रणनीति नहीं मिलेगी, जब तक हम पूरे रणनीति के साथ, मनोयोग के साथ जब हम अध्ययन अध्यापन काम नहीं करेंगे तो समस्याएं उत्पन्न होती रहेंगी। इसलिए आप सभी साथी, आप लोग तैयार हो जाइए और आप चार से पांच प्लेन कॉपी नोट्स और पेन और हाईलाइटर, इतनी चीजें आप लेके, आप अगर मुझसे लगता है कि मैं मेरे यहाँ या मेरे टीचिंग स्किल से आपके लिए कुछ बेहतर हो सकता है तो आपका मोस्ट वेलकम है। क्योंकि बड़ी अचरज की बात है, लोग कहते हैं मैं आपके साथ क्यों जुड़ूं, तो वास्तव में मैं अंतिम रूप से चयनित नहीं हूं, लेकिन मैंने भी काफी चीजें झेली। मैं किसी दिन अपनी पूरी कहानी बताऊंगा, शायद आपकी आंखें फबक पड़ेंगी। आज जो मैं हूं, इसके पहले मेरे पीछे बहुत सारी ऐसी कठिनाइयां हैं, उसका सामना करते करते आज मैं यहाँ पहुंचा हूं। मैं दो हज़ार तेरह रेलवे ग्रुप डी क्वालिफाई, दो बाय अस्सी क्वालिफाई, फिर दो हज़ार सत्रह अठारह का एमपीपीसीएस मेंस, फिर यूपीएससी आईएएस मेंस मैंने दिया, जो जिसका 2018 10 जनवरी को रिजल्ट भी आया था और उसमें मैं सफल, अंतिम रूप से वहां न सफल हो पाया। लेकिन इस बात का मुझे दुख नहीं है कि मैं अंतिम रूप से चयनित नहीं पाया। हाँ, कमियां हैं मुझ में, मैं लगातार सुधार कर रहा हूं, मैं अपनी कमी सुधार करके लगातार उसमें इजाफा कर रहा हूं, लेकिन फिर भी मैं पढ़ रहा हूं, मेहनत कर रहा हूं, मैं अपनी दिशा बदल रहा हूं, तरीका बदल रहा हूं पढ़ने का, लेकिन पढ़ रहा हूं। मैं देख रहा हूं क्या कमियां थी, किस वजह से मैं असफल हुआ, और मैं उनका लगातार अध्ययन करके मैं आपको भी उस लायक बनाऊंगा। लोग कहते हैं, सफल व्यक्ति से पूछते जाते हैं, कहता है ये ये पढ़ लो आपका हो जाएगा, लेकिन असफल के पास जाते हैं, वो बताता ये ये काम मत करना नहीं तुम्हारा नहीं होगा। तो हमें सफलता के लिए जो सबसे ज्यादा अच्छी प्रेरणा देता है वह असफल व्यक्ति देता है, क्योंकि वही ये बताता बेटा ये ये मत पढ़ना नहीं तो आपका सफल नहीं हो पाओगे, या इस पढ़ने की वजह से मेरा नहीं हो पाया, तुम इस रास्ते जाओ इसलिए तुम सफल हो पाओगे। और सफल व्यक्ति कहता अरे यार पढ़ लो तुम्हारा हो जाएगा, ये ये पढ़ लो, वो बता देगा उसमें क्या पढ़ना है। ये असफल व्यक्ति बताता है यार ये ये मैंने पढ़ी मेरा नहीं हुआ, तुम यहां से पढ़ो ऐसे पढ़ो तब तुम्हारा हो जाएगा, क्योंकि इसकी वजह से मेरा नहीं हुआ। इसलिए सदैव असफल व्यक्ति से मिलेगा, वो आपको सही एकदम सटीक राय बताएगा, क्योंकि असफल व्यक्ति को ये सबसे ज्यादा पता होता है उसने कहां कहां गलतियां की, किस गलती की वजह से उसका अंतिम रूप से चयन नहीं हो पाया। बाकी आप सब खुद समझदार हैं कितना पढ़ना है कैसे पढ़ना है, तो आप ये खुद पता कर सकते हैं कि कैसे पढ़ना है। और क्योंकि लगातार इस बात पर अगली बार फिर भर्ती आएगी, हम आपको अपने हथियार नहीं रखने, तब तक नहीं रखने जब तक आपका हमारा अंतिम रूप से चयन न हो जाए। बहुत सारे लोग लगेगा बड़ी बड़ी बातें करना, नहीं, इस बातों को जब वास्तविकता जीवन में उतार देंगे, पता है मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत सारे लोग देखेंगे, आप भी देखेंगे, शेयर भी करेंगे, बहुत लोग तो पहुंचाएंगे। हो सकता है बहुत सारे लोग को ये अजीब सा लगे, बहुत सारे लोग कह रहे क्या ये कर रहा है, कुछ लोग अभद्रता की तरह टिप्पणी करेंगे, बहुत सारे लोग जिस लोग ने उस तरह की बात लिखेंगे, लेकिन अगर इस बात का, मेरी बात का एक परसेंट लोग पे भी प्रभाव पड़ा तो उनकी जिंदगी बदल जाएगी, उनके कैरियर संवर जाएंगे। उन क्योंकि आपका पढ़ना इसलिए लाजमी है कि आप अपने परिवार, जिस दिन आप सफल होते हैं, पता है हम क्यों पढ़ते हैं, आप क्यों पढ़ते हैं, अगर हम आप पढ़ने के लिए हमारे माता पिता एक एक पाई इकट्ठा करके हमें पढ़ने के लिए दिए, और अगर हमारा खुदा न खास्ता अगर हमने दो साल तीन साल तैयारी की, चयन हमारा नहीं हो पाया, जब हम घर पे आते हैं तो जो हमारे छोटे भाई बहन हैं या जो गांव के छोटे बच्चे हैं, बड़े होते हैं, जब वो कहते हैं अपने माँ बाप से कि पापा हम भी इलाहाबाद, दिल्ली या दुर्गेश सर के यहाँ स्मार्ट कोचिंग में या, या उनकी जो कोचिंग वहां पढ़ना चाहते हैं, तो पता है माँ बाप क्या कहेंगे, अबे फलानुआ के देखियो उसका लड़का तीन साल रहा आज तक कुछ नहीं उखाड़ पाया, तुम्हारा बाकी चलो घर में बैठो। तब उस समय क्या बीतती। लेकिन जिस दिन आप अंतिम रूप से चयनित हो जाते हैं, जिस दिन, उस दिन पता है गांव के जो बच्चे माँ बाप होते हैं नमक खा के पानी पी लेंगे, लेकिन अपने बच्चों को भेजेंगे कि फलाना लड़का गया था हो गया, अब इसको भी भेजेंगे इसका भी होगा। मतलब आप अगर आपका चयन होता है, आप अपने परिवार के साथ साथ उस समाज का भी उत्थान करेंगे जिस समाज में आप रहते हैं। खासकर हमारी महिलाएं बहनें जो हैं उनके लिए सबसे ज्यादा समस्याएं होती है, वो घर में बेचारी इतना काम करती है। वास्तविकता में महिलाएं जितना सामना कर सकती है। मुझे तो नहीं करना चाहिए, मैं भी एक पुरुष हूं, लेकिन मैंने अपनी माता को, अपने सिस्टर को देखा है कि वो कितनी मेहनत करती, कितना काम करती हैं, और अगर उन्हें पढ़ने के लिए दिया जाए तो मैंने देखा है वास्तव में ज्यादा मेहनत वो लोग करते हैं, क्योंकि उन्हें ये पता होता अगर मैं नहीं कर पाऊंगा तो पापा मेरी शादी कर देंगे या पापा नहीं पढ़ने देंगे। सबसे ज्यादा दिक्कत उन बहनों को होती है, उन महिलाओं को होती है, उन साथियों को होती है जिनके लिए ये ज्यादा समस्या है पढ़ने के लिए, कि ज्यादा आठ बजे कोचिंग है, छह बजे तक घर आना था, सात बजा, अगले दिन से आपको नहीं जाना है, घर से कोचिंग दूर है, नहीं पढ़ना है, घर में रहो, चूल्हा बासन करो। क्या उन्हें पढ़ने का अधिकार नहीं है? वो भी पढ़ सकती हैं, वो भी हमारे तरह योग्य हैं, वो भी भारतीय संविधान कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो समानता का अधिकार है चौदह से अट्ठारह, उसमें भी कहा गया उनको भी हमारे समान, हमारे बराबर इक्वल खड़े रहने का अधिकार है, हमारे बराबर वेतन लेने का अधिकार है, और अच्छे अच्छे पदों पे महिलाएं गई। लेकिन लेकिन हम आप नहीं पढ़ने देते उन्हें। पता है क्या होता है, दिक्कतें कहां से आती हैं? वो पढ़ना चाहती है, वो सबसे ज्यादा मेहनत करना चाहती है, लेकिन उनकी समस्या ये होती है। अब जैसे उनका घर है यहाँ पे कहीं, कोचिंग है वहां से तीस किलोमीटर दूर, तीस किलोमीटर दूर कोचिंग है, तो फिर कोचिंग जाने में और फिर पुनः आने में, मान लीजिए कोचिंग जाने में उनको रोज एक घंटा लगा, घर से बस तक आने के लिए बीस मिनट साइकिल चला के साइकिल खड़ा की, एक घंटे गई, मतलब एक दिन में लगभग डेढ़ घंटा इनका गया कोचिंग पहुंचने में, फिर डेढ़ घंटा आने में कितना हुआ, डेढ़ डेढ़ तीन घंटा, तीन घंटे कोचिंग चली, तो छह घंटे के ड्यूरेशन में थक जाती हैं और घर आने पे घर का भी काम करना होता, इसलिए पढ़ने के बाद जब बेहतर परिणाम नहीं दे पाती, घर वाले एक ताना देते हैं, एक साल पढ़ ली नहीं निकला, चलो घर बैठो। जबकि वो ये नहीं सोचते कि ये इतनी दूरी तय की, फिर इतनी दूरी तय की, डेढ़ घंटा गया, डेढ़ घंटा, तीन घंटा, तीन घंटे क्लास, छह घंटे, फिर पुनः घर काम करना, तो ये बेचारी रिविजन कब करेगी, थक जाएगी, किसी दिन कोचिंग नहीं पहुंची उस दिन का छूट गया, उस दिन नहीं पढ़ पाई। अब इनको क्या करना, कुछ दिन के बाद अगर समय लेट हो गया, बस टाइम से नहीं मिली, गाड़ी से नहीं मिली, तो लोग क्या करते हैं, घर बैठा देते हैं, नहीं पढ़ना तुम्हें। इसलिए मैंने भी विकल्प निकाला, इसीलिए कि अब मैं क्या करूंगा आप सभी के लिए, जैसे अगर आप चाहें तो ऑनलाइन क्लासेस में प्रारंभ कर रहा हूं। इसका उद्देश्य मेरा यही है, आपका टाइम बच जाए, आप रूम रेंट बच जाए। जो जाते हैं बड़े बड़े शहरों में रहते हैं, रूम लेते हैं, अब क्या करना है, अब जैसे मेरी क्लासेज ऑनलाइन हो गई, अगर मेरी चार घंटे की डेली क्लासेज है, चार घंटे की डेली क्लासेज है, अगर आप घर से तीस किलोमीटर आप जाते हैं, तीस रुपए किराया देते हैं, इस तरह एक साल कितना किराया देंगे, प्लस आपका डेढ़ घंटा जाने में डेढ़ घंटा, तीन घंटा गया, अब चार घंटे क्लास की तो आपका सात घंटा गया, थक भी गए। अब चार घंटा ये है, जब भी आपकी इच्छा हुई घर में बैठे मोबाइल चालू किया, आपकी क्लासेस शुरू। अगर किसी दिन आप क्लास में नहीं पहुंच पाते तो उस दिन की क्लास छूट गई, लेकिन वीडियो क्या है कि तबीयत खराब हो गई, आप नहीं पहुंच पाए, उस दिन कोई बेहतर टॉपिक पढ़ाएगा, छूट गया आपका, अगले दिन सर आपको नहीं पढ़ाएंगे। लेकिन यहाँ क्या है, वो टॉपिक आप जितनी बार चाहे उतनी बार पढ़ लेंगे, जितनी बार देखना चाहे उतनी बार देख लेंगे। आपकी चार बजे भोर में नींद खुली, आपने क्लिक किया, आपकी भौगोलिक क्लासेस शुरू हो गई। फिर समझ में आया सर ये समझ में नहीं आया, दोबारा स्टार्ट किया, दोबारा आपने पढ़ लिया, दोबारा पढ़ लिया। यहाँ पर समय आपका बच गया, घर बैठे आपने अध्ययन अध्यापन किया। अगर कोई चीज छूटा नहीं, आज हो सकता है आपकी तबीयत नहीं थी, किसी शादी में व्यस्त है, अगले दिन वीडियो देख लिया आपने, आठ घंटे देख लिया आपने। तो यह चीजें क्या है, घर बैठ के आप अच्छे रणनीति के साथ पढ़ सकते हैं। तो फिर एक प्रश्न उठता है, क्या पढ़ने के लिए किसी कोचिंग संस्थान में जाना या दाखिला लेना जरूरी है? जी नहीं, पढ़ने के लिए जरूरी नहीं कोचिंग में जाना, क्योंकि कोचिंग में जाने से, कोई कोचिंग में एडमिशन लेने से किसी व्यक्ति का सिलेक्शन नहीं होता। बस एक मार्गदर्शन मिलता है, एक गाइडेंस मिलता है, एक रास्ता मिलता है हमें किस तरह से पढ़ना है। घर पे होते हैं ये लगता है सब कुछ पढ़ना है, लेकिन कोचिंग में जाते हैं तो ये पता होता है इस तरह से पढ़ना है, जबकि वास्तविकता यह है कि बिना स्वयं से पढ़े आपका अंतिम रूप से कभी भी चयन नहीं हो सकेगा। जब तक आप स्वयं से नहीं पढ़ेंगे तब तक आप अंतिम रूप से चयनित नहीं हो पाएंगे, क्योंकि कोचिंग संस्थान से पढ़कर जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे तब तक नहीं हो पाएगा। क्यों? एक एग्जांपल देता हूं। अगर मेरी क्लास में तीस लड़के पढ़ते हो, माना तीस लड़के पढ़ रहे हो, तीसों ने परीक्षा दी, तो उसमें से केवल पंद्रह या बीस ही क्यों सफल होते हैं, तीस के तीसों क्यों नहीं? अगर मैं अच्छा पढ़ाता, मेरी कोचिंग अच्छी होती तो तीस का तीसों सफल होते। क्यों पंद्रह से बीस ही क्यों? क्योंकि पंद्रह बीस घर पे भी बेहतर मेहनत करते थे, वो स्वयं से भी पढ़ते थे। इसलिए जरूरी नहीं है कि आप किसी कोचिंग में दाखिला लें, किसी कोचिंग संस्थान में जाएं। यदि आपके अंदर पढ़ने का जुनून है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, तो यह काम अपने घर बैठ कर भी कर सकते हैं। जरूरी नहीं किसी कोचिंग संस्थान में दाखिला लेना। यदि फिर भी आपको लगता है तो मेरे यहाँ ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल है। अगर आप चाहें, अगर आपको लगता है कि मेरे साथ जुड़ना चाहिए तो मोस्ट वेलकम है, वरना मैं आपको पूरे रास्ते बता दूंगा कि आप बिना किसी से जुड़े एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं और आप अंतिम रूप से चयनित हो सकते हैं। जरूरी नहीं है किसी व्यक्ति का या किसी कोचिंग संस्थान की जरूरत हो तभी आप सफल हो। अब अगर आप जुड़ना चाहते हैं, अगर आपको लगता है six three zero six three double four three six seven पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप जुड़ सकते हैं, लेकिन इसकी जरूरत आपको नहीं है। यदि आपको ये कॉन्फिडेंस है आप कर सकते हैं, तो मुझे भी ये लगता है आप कर सकते हैं, क्योंकि जब भी पढ़ना होगा आपको स्वयं पढ़ना होगा, किसी के पढ़ाने से, किसी कहने से आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। चलिए मैं आपको कुछ किताबों के नाम बताता हूं, आप उन किताबों को ले लीजिए, फिर मैं बताऊंगा आपको कैसे पढ़नी है। आप बिना किसी कोचिंग में दाखिला लिए आप पूरे बेहतरीन तरीके से, मतलब एक अच्छी रणनीति के साथ पढ़ लेंगे और अंतिम रूप से चयनित भी हो जाएंगे। बस कुछ चीजें देखिए, आ, और एक बात और, अगर ये वीडियो को बेहतर लगा हो, यदि लगता है यह वीडियो किसी की जिंदगी बदल सकता है या यह वीडियो किसी भी व्यक्ति के लिए उपयोगी है, तो आप अपने सभी ग्रुप में शेयर कर दिएगा। लाइक करने के लिए हम नहीं करेंगे, क्योंकि लाइक करें ना करें आपकी आत्मा की बात है, लेकिन शेयर कर देंगे, हो सकता है उस व्यक्ति विशेष या व्यक्ति के साथ पहुंच जाए जिसके लिए मेरी जरूरत हो, और शायद उससे मुझसे मिलकर, मुझे उससे मिलकर दोनों की जरूरतें पूरी हो जाए और वह एक दिन एक सफल व्यक्ति बन जाए। सफल व्यक्ति का मैंने एक दिन परिभाषा बताई थी कि सफल व्यक्ति किसे कहते हैं। सफल व्यक्ति मतलब नहीं है नौकरी करना, सफल व्यक्ति मतलब जो पैशन, जो जुनून है, जिस दिन पूरा हो जाता है उस दिन क्या होगा, वो सफल, अन्यथा असफल है। चलिए, आपको पहले कुछ किताबें पढ़नी है। तैयारी कैसे करनी है? तैयारी करने के कई तरीके हैं, लेकिन हम आपको एक अच्छी रणनीति के साथ पढ़ना है। हम लोग को कोई चीज थियरी पहले पढ़ लेनी है किसी भी चीज की। लोअर की वैकेंसी आ गई है, अपर की पीसीएस की, लेखपाल की, C TET, UP TET, super TET, जो ये परीक्षाएं आती हैं, इसके लिए क्या करना, पहले हम लोअर के लिए बात करते हैं। पहले लोअर के लिए आपको भी सिलेबस आया नहीं, लेकिन सिलेबस में जीएस जरूर रहेगा। तो जीएस के लिए आप क्या करेंगे, पहले तो मैं किताब दिखा रहा हूं, पहले उस किताब को ले लेंगे। मैं किसी किताब का एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूं क्योंकि वह किताब में मुझे बेहतर लगी, इसलिए मैं आपको उसका सुझाव दे रहा हूं। एक घटना चक्र की किताबें आई हैं, घटना चक्र की सामान्य अध्ययन की कई सीरीज आई हैं। जैसे अब हम देखें, जैसे यह सामान्य भूगोल है, ये घटना चक्र की सामान्य भूगोल आपने ले लिया। सामान्य भूगोल लेने के बाद आपको जो मैं पढ़ा रहा हूं वो आप पूरा पढ़ लीजिए, जो मैं पढ़ा रहा हूं पूरा पढ़ लीजिए, और कक्षा 6 7 8 9 10 11 12 किताबें मिल जाती हैं, उसे एक बार दोहरा लीजिए। फिर जब इसको पढ़ेंगे तो ये क्या दिया है, पहले उसमें दिया गया है जितने भी दो हजार उन्नीस सौ नब्बे से 2018 तक यूपी पीसीएस में जितनी परीक्षाओं में प्रश्न आए सबका सवाल दिया है। तो अब जब आप पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद इसके प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो दो चीजें स्पष्ट होगी। पहला कि आपने जो पढ़ा था क्या वो परीक्षा में पूछे जाते हैं, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि ऐसे कौन-कौन से प्रश्न हैं जो आपको नहीं आ रहे हैं, क्योंकि प्रश्न पढ़े तो हैं लेकिन पूछने का तरीका बदल जाता है। तो यहां पे दो चीजें मिलेंगी, पहला चीज प्रश्न मिल जाएगा उससे जुड़ी, दूसरा आपने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, इसे सॉल्व कैसे करना है। तीसरी पॉइंट क्या मिल जाएगी यहाँ पे, यह मिल जाएगी उसका जो व्याख्या है, व्याख्यात्मक आपको उत्तर मिल जाएगी। हो सकता है वह प्रश्न आपके नजर में नहीं आया हो, आज आपने पढ़ लिया, आपके नजर में आ गया। तो यह जो तैयारी होगी आपकी एक रणनीति के तहत हो जाएगी और पढ़ने में बड़ा मजा आएगा। ऐसे आप 8 घंटे तो नहीं पढ़ पाते, लेकिन इस तरह से पढ़ेंगे आप जरूर 8 घंटे आराम से पढ़ लेंगे। एक सब्जेक्ट को 2 घंटा अपने आप दे देंगे, ये मेरी गारंटी है। आपकी आत्मा खुद कहेगा और आप पढ़ना शुरू करेंगे। जैसे ये उठा लिया आपने, आज हमने पढ़ लिया, जैसे पढ़ लिया मैंने आज की जो टॉपिक मैंने जो भूगोल इसके पहले पढ़ाई थी वो हम लोगों ने पढ़ लिया पृथ्वी गतियां। अब पृथ्वी गतियां का ऑप्शन मैंने चैप्टर खोल लिया पढ़ने के बाद, अब उसके प्रश्नों को सॉल्व किया। अब लगा कि ये दो प्रश्न सर ने पढ़ा ही नहीं, तो अब वो दोनों प्रश्न मिल गए, आपने सॉल्व कर लिया। फिर एक प्रश्न हमने पढ़ा, अरे सर लेकिन पढ़ाया तो था लेकिन इसका उत्तर ये होगा ये होगा, अब कंफ्यूजन हुआ, वो कंफ्यूजन भी यहाँ क्या होगा खत्म। जब इसकी व्याख्यात्मक आप उत्तर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और जो चीजें हम गलत कर देते हैं अगर फिर सही हुआ तो पूरे जीवन काल हम नहीं भूलते। अगर आपने याद है आपने कर लिया, अगर आपको नहीं याद है आपने गलती कर दिया, आप गलती सुधार लिए, तो वह प्रश्न का उत्तर पूरे जीवन काल आपको नहीं भूलता। याद करिए जो जो परीक्षा में आपने प्रश्न गलत किया जिसकी वजह से आपका चयन नहीं हो पाया, वो प्रश्न आपको आज तक याद है। तो इसीलिए यह आपको क्या रहेंगे, हमेशा के लिए याद रहेंगे। आप घटना चक्र की सारी सीरीज आप ले लीजिए और जो भी मेरे हाथ से पढ़ाया जाए, जो भी आप उसकी तुरंत सॉल्व करिए। और जब सॉल्व करेंगे तो एक बातें स्पष्ट हो जाएंगी, आपने क्या पढ़ा, क्या क्या आपने नहीं पढ़ा, क्या आपने जो पढ़ा वह उस परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है अथवा नहीं है। ये चीजें लेकर आप अपने घर पर बैठकर आप तैयारी कर सकते हैं। और मुझसे अगर कोई दिक्कत हो तो मैं आपको एक शेड्यूल बना दूंगा, उस दिन मैं लाइव आ जाया करूंगा, आप अपनी समस्याओं को पूछेंगे, मैं उसका जवाब दूंगा और मैं उससे आपको संतुष्ट करने का प्रयास करूंगा। क्योंकि यदि मैं किसी व्यक्ति या व्यक्ति विशेष से काम आ जाऊं तो मेरे लिए बेहतर है, क्योंकि, क्योंकि मेरे लिए ज्ञान नॉलेज का मतलब उसी दिन होगा जिस दिन यह ज्ञान यह नॉलेज किसी व्यक्ति के काम आ जाए या किसी के अच्छे काम या सदुपयोग या किसी की जिंदगी बन जाए। वैसे बनने बिगड़ने का हाथ मेरे हाथ में नहीं है, किंतु हो सकता है कभी-कभी कहा जा सकता है कि यदि मेरे से जुड़ने के बाद यदि आप सफल हो जाते हैं, आप अंतिम रूप से चयनित हो जाते हैं, मैं भी अपने आप को धन्यवाद कहूंगा अपने आप से कि मुझे लगेगा कि मैंने पढ़ाया और व्यक्ति सफल हो गया, तो मेरे दिल की अंतरात्मा से खुद आवाज आएगी, आप माने या ना माने, आप पहचाने ना पहचाने, आपके व्यवहार कैसा मान नहीं कि मेरा आत्मा मेरा दिल जानेगा कि मुझसे जुड़ने वाला सफल हो गया, तो एक अंदर से आत्मशक्ति मिलती है। अभी दो दिन पहले मेरी तबीयत काफी खराब थी, लेकिन फिर भी जैसे ठीक हुई मैं आपके सामने हाजिर हो गया, क्योंकि मुझे पता है इस समय आपको उस जुनून की जरूरत है, क्योंकि अभी आप पढ़ना शुरू नहीं करते, आप पढ़ेंगे तब जब परीक्षा की डेट आ जाएगी। इसी में आपको कहानी सुनाता, लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा, आप भी सोचेंगे कब से क्या बहस कर रहे हैं, क्या लॉजिक दे रहे हैं। लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा, आप सभी साथी पढ़ना शुरू करें। जरूरी नहीं किसी कोचिंग संस्थान में दाखिला ले, यदि आपको लगता है तो आप मोस्ट वेलकम, आप मेरे साथ जुड़कर पढ़ सकते हैं। यदि आपको लगता है कि मैं आपके लिए एक विकल्प, बेहतर विकल्प हो सकता हूं, अन्यथा बहुत सारे विकल्प है, बहुत सारे संस्थान है, बहुत सारे कोचिंग है, आप कहीं भी जुड़ सकते हैं। एक बात लास्ट में आपसे मैं छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को आप अपने हर ग्रुप में, हर फ्रेंड सर्कल में, अपने फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, हर जगह शेयर कर दीजिएगा, आपकी महान कृपा होगी। इस उद्देश्य से नहीं, हो सकता है ये वीडियो आपको बकवास लगाओ, हो सकता है आपको ये दो कोड़े लगाओ, लेकिन मैं जानता हूं ये मेरा आत्मा कहता है यह वीडियो किसी की जिंदगी बदल सकता है, इसलिए इसे शेयर करिएगा और सभी व्यक्तियों तक पहुंचाइएगा। और चाहे जो माँ बहन, जो, जो हमारी, अ, स-, अ, सिस्टर हैं, जो घर से पढ़ना चाहते हैं, उनकी समस्या आ रही, उनके लिए मैं सदैव तत्पर हूँ, खड़ा हूँ, और वो पढ़ें। उनकी कोई समस्या आती है आप मुझसे पूछें, मैं आपका पूरा पूरा समाधान करने का प्रयास करूंगा। मैं जानता हूं आप मेहनत करेंगे, आप अंतिम रूप से चयनित जरूर होंगी। और यदि आप ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं तो आपका मोस्ट वेलकम है, ऐसे भी आपका मोस्ट वेलकम है, और आप घर बैठ के भी तैयारी कर सकती है, सफलता हासिल करी जा सकती है। बस एक अच्छी गाइड गाइडेंस हो, वो मैं आपके लिए हूं, और मैं आपको बीच बीच में आके गाइडेंस देता रहूंगा, मोटिवेट करता रहूंगा, ताकि आपके अंदर जुनून जागे और लगातार पढ़ते रहें जब तक आप अंतिम रूप से चयनित ना हो जाए। तो पुनः एक बार मेरी हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप इस वीडियो लिंक को सभी ग्रुपों में अपने शेयर कर दिएगा, ताकि सभी व्यक्तियों तक ये पहुंच जाए। और आपने इतनी देर तक देखा, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी साथी तुरंत पढ़ना शुरू कर दे और घटनाचक्र की किताबें ले लीजिए और उसे पर सॉल्व करिए। बाकी मैं आपको नोट्स, वीडियो लेक्चर उपलब्ध करा रहा हूं, और आप अगर मेरे वीडियो लेक्चर नहीं जुड़े, नहीं जुड़ना चाहते तो घर पे बैठ के पढ़ना चाहते हैं, छह से आठ तक इतिहास, भूगोल, विज्ञान, गणित भी सॉल्व कर लीजिए उसकी। उसके बाद नौ दस की सामाजिक विज्ञान में चार सेक्शन हो जाएंगे, इतिहास में साथ में जुड़ जाएगा संविधान, भूगोल में जुड़ जाएगा अर्थशास्त्र, ये दोनों साल का पढ़ लीजिए। फिर ग्यारह बारह की आप भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान और साइंस तो बस हाई स्कूल तक आता है। ये तीन सब्जेक्ट आप पढ़ लेंगे, आपको चैन से कोई नहीं रोक सकता। साथ ही साथ घटना चक्र के सॉल्व कर लीजिए और पिछले वर्ष के जो पेपर हुए हैं उनको एक बार आप सॉल्व कर लीजिएगा, उससे एक तरीका आपको मिल जाएगा कि क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है। बाकी मेहनत हमें करना है और बाकी तो आप जानते ही हैं बाकी कौन करेगा, लेकिन हमें अपने मेहनत से समझौता नहीं करना है। आपको हमें अपने जिंदगी का बेस्ट देना है ताकि हम आप सफल हो सके। तो बस ढेर सारी शुभकामनाएं आपको, और आप पूरे लगन के साथ, पूरे जुनून के साथ पढ़ना शुरू करें। और आप सभी साथियों को ढेर सारी शुभकामनाएं मेरी तरफ से। इस वीडियो लिंक को शेयर कर दीजिएगा, बेहतर लगे लाइक करिएगा, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।